Class notes बनाने में काफी सारे बच्चों को प्रॉब्लम होती है। आप सभी बोलते हैं ना कि मैम हम ना स्कूल में पढ़ लेते हैं और हम आपसे भी पढ़ते हैं और हम अपनी बुक देखते हैं, हमें समझ ही नहीं आता हमें नोट्स कैसे बनाने हैं। और मैम शॉर्ट नोट्स क्या होते हैं, न जाने कितनी चीज़ें हैं, और ये डाउट्स निकलने भी चाहिए। जब हम भी छोटे थे ना तो हमें भी नोट्स बनाने में प्रॉब्लम होती थी, लेकिन आपको पता है नोट्स एक ऐसी चीज़ होती है जो पूरे साल हमें काम आते हैं। और जब हमारा new session स्टार्ट होता है तब तो नए नए क्लास में जाने से हमें जो फर्स्ट चैप्टर बनाना होता है, लिखना होता है, उसको लिखने का तो एक अलग ही आनंद होता है। होता है कि नहीं होता है ये मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। सो, लेकिन क्वेश्चन ये उठता है कि हम नोट्स कैसे बनाएं मैम, तो चलिए भाई स्टार्ट करते हैं इसे हम जानने के लिए। So hello students, welcome to Magnet Brains, this is Anamika Singh. कैसे हैं आप सभी? सो, आज का टॉपिक है कि class notes kaise banaaye, और ये बहुत सीरियस टॉपिक है। क्यों? क्योंकि कई सारे बच्चे बस लिख देते हैं, जैसे दोबारा कभी उसको ओपन ही नहीं करना है। अच्छा, सबसे पहली चीज class notes बनाने के लिए आपके पास कंटेंट होना चाहिए। ऑब्वियस सी बात है, सबसे पहला पॉइंट क्या हो गया कि आपके पास क्या होना चाहिए, कंटेंट। और हाँ, एक और इम्पॉर्टेंट चीज, बहुत अच्छा कंटेंट। जैसे मान लेते हैं कि आप जा रहे हैं अभी क्लास टेंथ में। जब आप क्लास टेंथ में जाओगे तो आपको ये देखना होगा कि जैसे आपने स्कूल में पढ़ा वो हमारा नोट्स अलग हो गया, ठीक है, आपने मुझसे ऑनलाइन पढ़े वो नोट्स अलग हो गए, फिर आपने बुक पढ़ी वो नोट्स अलग हो गए। बुक को तो अभी जाने दो, एक काम करो, बुक को आपको टच नहीं करना है, आप मेरे नोट्स से स्टार्ट करो। जैसे हम लाइव सेशंस देखते हैं या आप हमारे रिकॉर्डेड वीडियोस देखते हैं, तो आप ऐसा करो करो कि हम तो पूरे चैप्टर को एंड तक लेके जाते हैं ना, तो आप हमारे साथ पूरा एंड तक नोट्स बनाया करो, क्योंकि हम जो आपको चीज़ें प्रोवाइड करा रहे हैं वो टेन टू फिफ्टीन परसेंट जो है ज़्यादा ही होती हैं आपकी बुक के अकॉर्डिंग। तो आपको क्या करना है, पहले एक जगह के नोट्स लेके चलना है, और जब आपको पता है कि कोई आपके लिए दस से पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट एक्स्ट्रा कंटेंट दे रहा है तो पहले हम उसी को बना लेते हैं। तो जब आपको एक कंटेंट मिल जाएगा, जैसे कि आपने हमारी क्लासेस अटेंड करी और आपको एक सही कंटेंट मिल गया, फिर आप क्या करोगे, स्कूल में जब पढ़ाएंगे तो आप उसमें से चीज़ें देख देख कर नोट डाउन करना। आप ये देखना कि आपको कौन सी चीज़ नहीं पढ़ाई है। सेम होगी तो फिर तो कुछ नहीं करना है, लेकिन नई चीज़ अगर पढ़ाई होगी तो नोट डाउन कर लेना, जिसके चांसेस थोड़े कम हैं। हाँ, हो सकता है कि किसी किसी के स्कूल में बहुत एडवांस लेवल पर ले जाके पढ़ा दें, मैं वो नहीं कह रही हूँ, मैं बस इतना कह रही हूँ कि आपने एक कंटेंट लिया, जैसे आपने मेरी लाइव क्लास अटेंड करी या रिकॉर्डिंग देखी तो आपने एक चैप्टर का फॉर एग्जाम्पल बना लिया नोट्स, फिर स्कूल में पढ़ाया, आपने देखा कि यार सब कुछ तो सेम है, बस ये कुछ मुझे एक्स्ट्रा मिला तो मैं भी इसे भी नोट कर लेता हूँ।
फिर जब आपने दोनों चीजें कर ली तो एंड में आप गए अपनी एनसीईआरटी की तरफ, और एनसीईआरटी बुक को जब आपने ऐसे करके ओपन किया तो वो एक तरीके से आपका रिवीजन होगा। तो हमें नोट्स इसी प्रकार से बनाने हैं। अभी ओवर नहीं हुआ, सुनते चलो। और हमें क्या करना होगा, कभी भी नोट्स बनाते समय हमें हर एक चीज का ध्यान रखना होता है। सबसे इंपॉर्टेंट तो क्या होता है भैया, हमारी राइटिंग होती है। आपको पता है गंदी राइटिंग में मत लिखना भाई, बिल्कुल मत लिखना, क्योंकि पता है पढ़ने का मन ही नहीं करता है। देखो एक बार नोट्स बनाओगे पूरे साल के एंड तक काम आएंगे और फ्यूचर तक काम आएंगे, तो बेटर यही है ना कि सुंदर सी राइटिंग में बना दो। अरे भाई अच्छी सी राइटिंग में नोट्स बना दो ना। तो हम कोशिश करेंगे कि कम से कम दो पेन का तो यूज़ करें। अभी से हमारी हैबिट होगी तो बोर्ड में हमें प्रॉब्लम नहीं जाएगी। तो हम ब्लू और ब्लैक पेन का यूज़ करेंगे, ब्लैक पेन से हेडिंग डालेंगे, ब्लू पेन से हमारा कंटेंट होगा। ऐसे करके हम उसे अरेंज करके अपने नोट्स को बनाएंगे। जहां हेडिंग होनी चाहिए वहां हेडिंग डालेंगे, जहां सब हेडिंग होनी चाहिए वहां सब हेडिंग डालेंगे, और जहां कंटेंट होना चाहिए वहां कंटेंट डालेंगे। दैट्स इट. कुछ इस प्रकार से हमारी चीजें चलती हैं। बस नोट्स हमें ऐसे ही बनाना होता है। एक चीज और, कभी किसी के कॉपी से नोट्स को मत नोट डाउन करना, और अगर करो तो थोड़ा सा उस बच्चे की कॉपी लेना जो कभी गलती ना करता हो, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम स्कूल नहीं जाते या आपके फ्रेंड ने मेरी ऑनलाइन क्लास अटेंड करी, वो नोट्स बनाकर बैठ गए लेकिन वो गलत लिख कर बैठे, हमने भी वही कॉपी कर ली और हम भी गलत पढ़ रहे हैं, तो नहीं, उन्हीं बच्चे की कॉपी लो जिनके नोट्स आपको आसानी से समझ में आ जाए। दैट्स इट. तो आई होप कि आपको बात अच्छे से क्लियर हो गई होगी, नोट्स कैसे बनाना होता है, उसका स्ट्रक्चर कैसे लोगे, राइटिंग कैसे लोगे। और एक चीज और, कभी भी ना प्रॉपर तरीके से ही उसे लिखना। कैसे लिखोगे? प्रॉपर तरीके से अरेंज करके ही आप इसे लिखोगे। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हमने लिखना शुरू किया, हमने इतनी लाइन छोड़ दी और फिर हम लिखना शुरू कर रहे हैं। क्या ये सही तरीका है? ये भी नहीं करना है हमको। मतलब हमें स्टार्टिंग से ही इसे कुछ इस प्रकार से लेकर चलना होगा। So that's it. I hope आपको कहानी क्लियर हो गई हो। सो भाई वीडियो कैसी लगी है इसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर नहीं किया है तो शेयर करिएगा, और हमारे प्यारे से चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसी के साथ साथ वाईटी पर डायरेक्टली लाइव आकर आप जुड़ सकते हैं हमसे, एप्लीकेशन के थ्रू जुड़ सकते हैं, एंड वेबसाइट के थ्रू भी आप हमारी क्लासेस अटेंड कर सकते हैं। ये है हमारे सारे के सारे टॉप कोर्सेज और ये है हमारी ई नोट्स और ई बुक की लिंक। सो वीडियो कैसे लगी है तो आपको बताना, और किन किन टॉपिक्स पे आप वीडियो चाहते हैं ये भी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Thank you.